आपने वो फ्लैश देखा, IRCTC जल्द ही ई केटरिंग की अपनी सर्विसेज को और एक्सपैंड करती हुई दिखाई देगी और विस्तार करेगी अपनी ई केटरिंग सर्विसेज का। और सूत्रों के हवाले से अपडेट ये आ रहा है कि कंपनी swiggy के साथ दरअसल जल्द ही, जल्द ही नहीं कल करार करेगी। दीपाली नंदा हमारे साथ जुड़ गई है जो रेलवे सेक्टर को क्लोजली ट्रैक करती है। दीपाली, थोड़ा सा इंडिकेशन दिया था कि swiggy के साथ टाई अप होगा, आप और क्या डिटेल पकड़ रही हैं? कल किस तरह का डील साइन होने वाली है, किन किन स्टेशंस पर ये शायद उपलब्ध होगी सेवा या क्रॉस कंट्री रहेगी?
देखिए हर्षदा जी, पिछले हफ्ते ही IRCTC ने अपनी मार्केट फाइलिंग में ये अनाउंसमेंट की थी कि swiggy के साथ मिलकर ई केटरिंग का एक्सपेंशन किया जाएगा, लेकिन अब हमें ये एक्सक्लूसिव जानकारी मिल रही है कि swiggy और IRCTC के बीच कल एक इंपॉर्टेंट एमओयू होने जा रहा है और इसी एमओयू के तहत ये फैसिलिटीज दी जाएगी जो लोग ट्रेन में ट्रैवल करते हैं कि वो swiggy के जरिए भी IRCTC की ई केटरिंग की वेबसाइट पर जाकर अपना मील प्री ऑर्डर कर पाएंगे। तो जिन स्टेशन से शुरुआत होने जा रही है, जो हमें सोर्सेज से एक्सक्लूसिव जानकारी मिल रही है कि कल जो एमओयू होगा उसमें बेंगलुरु, भुवनेश्वर, विजयवाड़ा और विशाखापत्तनम, ये चार स्टेशन हैं जहां से शुरुआत की जा रही है और कल एमओयू में भी इन चार स्टेशनों का जिक्र किया जाएगा और उसके बाद swiggy के जरिए जो लोग इस स्टेशन से ट्रेन पकड़ रहे हैं वो अपना प्री ऑर्डर कर पाएंगे swiggy के जरिए, लेकिन उन्हें जाना IRCTC की वेबसाइट पर ही होगा। लेकिन जल्द ही इसका एक्सपेंशन दूसरे स्टेशन के लिए भी किया जाएगा।
इनफैक्ट एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट की आ, पहले एक पायलट, ये पायलट प्रोजेक्ट की तरह होगा दीपाली, देखेंगे सक्सेस रेशियो कैसा है और उसके बाद एक्सपैंड करेंगे सेवा को क्या?
बिल्कुल ये कहा जा सकता है कि चार स्टेशनों से इसकी शुरुआत की जा रही है और किस तरह का रिस्पांस आता है swiggy के जरिए, कितने ऑर्डर्स IRCTC को मिलते हैं, इसको पूरा रिव्यू किया जाएगा और फिर इसका एक्सपेंशन किया जा सकता है।
हम्म, तो ये फिलहाल आपके लिए एक अपडेट IRCTC के लिए कल ही दरअसल ये सौदा साइन होता हुआ दिखाई दे सकता है, ये करार साइन होगा। लगभग एक परसेंट तक के गेन्स स्टॉक में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। शुक्रिया दीपाली इस अपडेट के लिए, एक्सक्लूसिव जानकारी कि ये कल दरअसल डील देखने को मिलेगी। वीरू, लेकिन मेरे को तो याद नहीं मैंने लास्ट ट्रेन में कब सफ़र किया था, लेकिन ट्रेन में अगर खाना खाना है तो मुझे वो कटलेट और ब्रेड ही अच्छा लगता है और टमेटो टमेटो सूप।
हाँ,
अब पता नहीं लोग ये swiggy पर क्या ऑर्डर करेंगे।
नहीं, हाँ, मुझे थोड़ा सा मैं, मैं भी वही सोचता है। I mean Harshita, मेरी तो जर्नी होती है यहाँ से हरिद्वार तक की। लास्ट टाइम मैंने दिसंबर में नहीं, दिसंबर सेकंड वीक में जर्नी की थी शताब्दी में, और अभी अभी तक मैंने वंदे भारत में सफ़र नहीं किया, लेकिन मेरे पे इतना टाइम ही नहीं होता, ब्रेकफास्ट में हमारी जर्नी पूरी हो जाती है।
हाँ, एक्चुअली
हमें swiggy को सुबह सुबह परेशान करने का वक्त ही नहीं मिलता है। तो खैर IRCTC पे इस खबर के बाद, सीएनबीसी खबर के बाद देखिए इम्पैक्ट देखिए आप इस स्टॉक पे, इसे कहते हैं इम्पैक्ट। डे हाई की ट्रेजेक्टरी मार्केट ट्रेड करता हुआ इट्स 942 और इस खबर के साथ और इस खबर के इम्पैक्ट देखिए कि इसने टेक्निकल हर्डल पार करा दिया है।
इस, ये कंसोलिडेट कर रहा था काफ़ी समय से 50 और 20 डीएमए के बीच में, अब, अब, अब डे हाई पर आके ट्रेड करता हुआ। और इस बीच जरा एक बार आप रखिएगा इसका टिक बाई टिक चार्ट। शिल्पा जी, आपकी रीडिंग क्या कह रही है? क्योंकि ये एक ट्वेंटी डीएमए का ब्रेकआउट भी है, प्लस हमें ये भी कंसिडर करना पड़ेगा कि ये 20 जनवरी से चली आ रही है, एक स्लोपिंग डाउनवर्ड चैनल का ब्रेकआउट भी है। कैसे अप्रोच कर रही हैं आप इसको इस वक्त?
जस्ट सेकंड जी, मेरा थोड़ा स्क्रीन यहाँ पे फ्रीज हुआ।
Okay, leave it, leave it, leave it. इसमें मैं टेक्निकल सेंस एक और ले लेता हूँ। आप, आप कैसे रीड करेंगे इसे नीलेश? 945 अब डे हाई पर आ चुका है।
आ, बिल्कुल IRCTC एक काफी अच्छा रिवर्सल यहाँ पे देखने को मिल रहा है और स्ट्रक्चर काफी पॉजिटिव है। लगभग यहाँ पर भी डेरिवेटिव डेटा पॉजिटिव साइड में ही निकल के आ रहे हैं और एक शानदार रिकवरी पिछले कुछ एक मिनटों में देखने को मिली है। और तो यहाँ पे स्टॉप लॉस जो है वो क्लियरली 925 के आसपास का रखना होगा और जो पुल बैक है वो यहाँ से एक्सटेंड होता हुआ नजर आ सकता है। 965 का पहला टारगेट एंड 980 का दूसरा टारगेट, तो ये दो अपसाइड में टारगेट देखने को मिल सकते हैं। करंट लेवल पर भी इसे लॉन्ग करके चल सकते हैं, अगर गिरावट पे मिले तो यहाँ पे, अ, 925 के स्टॉप लॉस से इसे ऐड करके चल सकते हैं। स्ट्रक्चर काफी पॉजिटिव है।
925 के आसपास खरीदिए। IRCTC में अच्छी तेजी, नीलेश शाह ने कह दिया है खरीदारी का एक और मौका है। शरद।
बता दें कि MoneyControl पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को MoneyControl की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।